बागेश्वर बाबा मरे साथ है आपके मन में अभी क्या भाव आ रहा है आयोध्या नगरी सजी हुई है राम नाम की गुण्ज हो रही है भारत नहीं पूरी दुनिया में गुण्ज हो रही है जै स्याराम और वरतमान में बैटकर हम लोग यही चर्चा कर रहे थे जो आपने प्रशन किया भूतो ना भविश्यती भारत दीपावली से बड़ा तयोहर 22 जनवरी को मना रहा है ऐसा आज तक किसी ने अपनी आखों से देखा नहीं है और ये भारत के लिए गौर्वान वित दिवस है कि भारत नई आत्रा प्रारंब कर रहा है विश्व गुरु वन्ने की आत्रा प्रारंब कर रहा है राम राज्य स्थापना की आत्रा प्रारंब कर रहा है और वो बहुत ज़्यादा देर नहीं मुश्कर से 12 गंटे बचे हुए जिस रामराज्य के आप बात कर रहे हैं बाबा बागेश्वर जी अब इस रामराज्य में आप क्या परिवर्तन होता हुआ देख रहे हैं ऐसा क्या देख रहे हैं जो आपको लगता है सब बदल जाएगा बरत्मान में सामाजिक एकता, पहली बार भारत में सामाजिक एकता हुई, भारत में पहली बार सबरी, बालमीक, निशाद, कोल भीर, इन सब को सम्मान मिला, और यह भारत नया भारत है, जहांके एयरपोर्ट का नाम भी महरसी बालमीक जी के नाम से रखा गया, इससे अच्छ अब वो मिटकर के रहेगा, अब भारत का हर सनातनी एक हो करके भारत को विश्व गुरू बनाएगा राम लला का क्या संदेश आप पूरी दुनिया में जाता हुआ देखते हैं इसके लिए हम अपने पूज भहिया अनुत श्री भी भूशित पूरी विश्राजी महाराज जी से कहेंगे वह आपको संदेश बताएंगे कि राम लला का संदेश अयुद्या से क्या जा रहा है क्योंकि आज दिन भर से पूज महाराज जी संतों से मिल रहे हैं श्री शिवाय नमस्तु भ्याम जै बागिश्वर दाम देखिए अवद की पवित्र भूमी जहां संत साध्धू सन्यासी तपस्वी साधक उपासक्सव यहीं रहे है ऐसी पवित्र भूमी पर जहां राम जी महाराज विराजमान हो रहे है सभी को एकी संदेश दे रहे है कि एकता में रहना और आनंदता में रहना जैसी आज परसंदता पूरे विश्व में है जितनी खुशी जितनी उमंग और जितना आनंद आज पूरे भारत में है ऐसा ही आनंद जो अवद में चाया हुआ है वो पूरे राष्ट में है ऐसा ही आनंद, जीवन पर्यांत रहे, यही मेरे रागहुजी हर जन्मनस को प्रेणा दे रहे इस वक्त मैं आपके पास एक सवाल और लेकर आ रहा हूँ लेकिन मेरे पास एक बहुत बड़ी ख़बर आ रही है और अब थोड़े बदले-बदले से उनके बयान दिखाई देते हैं शंकराचार स्वामी अभी मुक्तेशवरा नन सरस्वती ने क्या कहा है इस वक्ति एक बड़ी ख़बर अपने दर्शकों को बता दे मोधी के पी-म बनने से हिंदूओं का सवाभी मान जागा है ये जोटी बात नहीं है अभी मुक्तेशवरा नन सरस्वती ने कहा हम मोधी विरोधी नहीं है मोधी प्रशंसक है ये उन्होंने कहा मोधी पहले पी-म है जो हिंदूओं के लिए दुरता से खड़े है पी-म मोधी हिंदू भावनाओं के समर्थन करते हैं हम किसी की आलोचना नहीं कर रहे है अभी मुक्तेशवरा नन जी ने कहा है ये मैं अब सीधे चलूँगा बाबा पागेशवर जी के पास जो अवरोध थे वो राम लला ने मिटा दिये क्या कहींगे आप देखिए बरतमान समय में भारत में रहने बाला अगर उसके हिर्दय में थोड़ी सी भी सनातन की जागुरती है तो ना तो वो राम बिरोधी है ना राम मंदिर के बिरोधी है ना हो सकते हैं जो राम का बिरोध कर रहे हैं वो भारत की नहीं है और वह राम के पक्षदर नहीं है वह सनातन के पक्षदर नहीं दूसरी बार, रामायन में एक जगे वरनन आया, जब प्रभुशी राम का उतरन हुगा तब आया है, ग्रह वार नक्षत्रति थी, सकल भये अनकूल, जब प्रभुशी राम जी प्रगट भये, तो सब कुछ अनकूल हो गया था, तो आपने अगी जो ब्रेकिंग न्यूज दी है, निश्चत रूप से कल प्रभुशी राम प्रगट हो रहे हैं, तो सब अनकूल ही अनकूल होना है, और उसमें कोई संदेह नहीं, अच्छा, बागेश्वर बाबा जी, मुझे याद है, आपने कहा था कि शंकराचार जो है, वो प्रधान मंत्री की तरही होते हैं, अब हो भी कह रहे हैं कि उनके आने से हिंदूओं का सवाविबान जागा, बिल्कुर, इसमें कोई संदेह, देखो, जो राम का काज करेगा, हम राजनेतिक पार्टी के सपोर्टर नहीं हैं, ना किसी भी राजनेता की, लेकिन जो राम का है, हम उनके हैं, क्योंकि हमारा जन्म सन सनातन में हुगा और हमारा काम है सनातन की प्रचार को बढ़ाना, हमारे उपर जो अत्याचार हुए, दो लाग सनातनियों को मारा गया, पांसो वर्ज के दिहास में, और बड़ी क्रूरता के साथ, हमारे प्रभुषी राम के मंदिर को मिटा करके, जो मस्जिद का निमान कर हम सब सनातनी सादू संत में, बस उसकी पीडा थी, उसी की पीडा पर भिज़ moeten हुए, और कोई भी सरकार कर वाए, कोई भी प्रधान मंत्री कर वाए, हमें सब सम मानी है, लेकिन बर्थमाय में मान yeah, प्रधान मंत्री शीनिनरेंद भाई मोदे जी निकार वग्यूर पिठ और कोबेश और प्यास पेट दोनों साधू बाद देती, यो ब्पारत का प्रतेख संत महत्मा उनको साधू बाद दे रहा है, के बड़ी दिर्टा के साथ, आप सं reviews' उनके साथ है, तो महत्माओं का आसिर बाद उनके साथ है, क्योंकि महत्माओं को राजनीती तो करनी ने, व अभी दो चीज़ हैं हमारी बाकी रहेगे, क्यानवापी और मत्रा अभी बाकी है, पंडित प्रदीब मिश्चा जी हमारे साथ हैं, आपके बगल में बैटे हुए हैं, राम जोडने की बात करते हैं, क्या आपको लगता है कि राम लाला मंदर के बात वो एक संदेश जा रहा ह राम जोडने की जो बात करते हैं, वो चीज़ सामने है, समाज में एकता आएगी, क्योंकि अभी जगर, अगर मत्रा और काशी की बात हो रही है, और फिर समाज में एकता की बात होती है, तो थोड़ा सा चिंता बढ़ती है किस बात की चिंता बढ़ाना, जब अवद में राम जी बेठ जाएंगे, तो जी जी, अवद में जब राम जी बेठ जाएंगे, तो चिंता करने की जरुवती ही नहीं है, मत्रा में भगवान कृष्ण को आना ही है, और बेठना ही है, काशी में भगवान शिव को विराजमा होना ही है उसमें चिंता का कोई कर्मे ही नहीं रहा जब राम जी आ गाए है तो पूरा परिवार लेकर ही आएंगे कोई भी आता है एक संत आया सादू आया तो उसके सब परिकर साथ में चलते हैं उसी तरह भगवान राम के साथ में भी सभी देवता चलते हैं तो वो तो कि निरेन शास्ती जी मैं आप से जानना चाहूंगा कि राम मंदिर के लिए बहुत लंबा संघर्च करना पड़ा बहुत लंबा संघर्च करना पड़ा अब जब बात मतरा और काशी के हो रही है तो क्या वहां पर भी संघर्च आपको दिखाई देता है या अदालती फैसलों का इंतजार करना होगा मैं अजिया अधिन टोड़ने कां अकम्ा अकवर ने किया मंदिर तूट रहे थे मस्जद बन रही थी तब मसत लग रहा था अप्पिर से मंदिर बन रहे तो दस्ट लग रहा मैं आपसे एक चीज पूछूँगा यहाँ पर अगर अलग-अलग नेताओं की बात की जाए तो राहुल जी शिव जी की पूजा में लीन होंगे ममता बैनर जी काली खाट मंदर में होंगी अर्विन केजरिवाल सुंदर कान का पाठ कर रहे होंगे सनातन के लिए यह तो फिर बड़ी अच्छी बात हो गए बिल्कुल बेचे जग राम सबके है सनातन सबका है सनातन का मतलब किसी मजभ का विरोधी नी सनातन का मतलब विश्यो की आचार्य शंगता सनातन का मतलब आदी जो प्रारम में था सनातन का मतलब विश्व में सांती एक केबल सनातन ऐसा है जिस सनातन धर्म में मंदरों की पूजा के बाद जैगोस किया जाता है विश्व में सांती हो विश्व का मंगल हो विश्व का कल्यान हो धर्म की जै हो अधर्म का नास हो केवल दुनिया में एक धर्म है Sanatana और केवल यही धर्म है बागी सब मजव हैं और दूसरे मजवुब हैं तो अपने लोगों को केवल मानाव मानाजाता बागी सब को कायर माना जाता काफिर माना जाता है इसलिए Sanatana ही सरवोपरियो सर्वोत्तम उपाए क्या आपको ऐसा लगता है कि 2024 का जो चुनाव आने वाला उसमें सनातन धर्म की जय हो यही एक मुद्दा होने वाला अब देखो चुनाव एक अलग विशय धर्म अलग विशय धर्म से राजनीती चलती है राजनीती से धर्म नहीं चलता है राम जी से राजनीती चल सकती पर राजनीती से राम जी नहीं चल सकती है भारत के जागरुक लोग है वोट अपने हसाब से डालेंगे हम अगर हम कह भी दें कि आप इनको vote दो तो सबको मानना नहीं है हम विरोध भी करें तब भी सबको मानना नहीं इसलिए सर्वोथत्म हमारा जो मारग है वो है सिर्फ अध्याद हम उस पर बोलेंगे राजनेत अपने हिसाब से बोलेंगे उनके लिए अभी समय है 2024 के चुनाओं में वो अपने अपने प्रोफो गंडा अपनाएंगे अपनी अपनी भासरवाजी करेंगे वो उनका देश लेकिन बाबा बागेश्वर क्या कहेंगे अब जब राम मंदिर का जो मुद्दा है राम मंदिर बन चुका है मथरा और काशी का मुद्दा अदालत में है अब क्या आपके लिए महतता रखथा है हिंदू राष्ट या पियो के सनातन के लिए क्या है अब आगे हमारे लिए महत्तपूर है राम राज हमारे लिए महत्तपूर है पाक अधिकत कस्वीर भारत में बिले होना हमारे लिए महत्तपून है ग्यान बापी का फैसला सी गराना हमारे लिए महत्तपून है कृष्म जर्म भूमी का फैसला पक्ष्म सी गराना हमारे लिए महत्तपून है भारत में जाती गरना नहीं अपितु गरीबों की गरना की जावें हमारे लिए महत्पून है इस भारत में बिच्छडे पिच्छडे लोग कितने हैं वो किसी भी बिरादरी के हो उनको सम्मान प्राप्त हो बैं हमारे लिए मानन है हमारे लिए सर्वोपरी है कि जिन महलाओं के साथ वरवरता के साथ अत्याचार हो रहा उनको न्याय प्राप्त हो बैं हमारे लिए महत्तपून है जो बिछड़े पिछड़े इलाके हैं जहां आदवासी छेत्व हैं उनके साथ किसी भी प्रकार की दबंगई और कुरूरता नहों है हमारे लिए सम्मान कार्य महत्तपून है इसलिए राम राज्य का मतलब ही यही है हम इसी के लिए जी रहे है कि मैं पंडित प्रदीव मिश्रा जी से सवाल जरू पूछना चाहूंगा जब प्रभू श्री राम अयोध्या लोटे थे तो भगवान शिव पार्वती ब्रह्मा जी सब उनको देख आरम कर लिया जब आजी से नजरा दिख रहा है तो कल का नजरा तो कुछ और भी होगा जिसमें सारे देवता अभी से ही सम्मिलित होना चालू हो गया है तो कोई दिक्कत वे विशय नहीं है कल का नजरा आप स्वयम देखेंगे और पूरा विश्व देखेगा एक उजाला एक प्रकाश और एक आनंद पूरे विश्व में प्रकाशीत होगा कल के नजरे से मेरा सवाल बागेश्व और बाबा से ये है जो हम परिवरतन अयोद्ध्या में देख रहे हैं। उस परिवरतन से क्या पूरे बेश में भी एक परिवरतन आता हुआ दिखाई देगा और ये आद्यात्म के लिहाज से है, development के लिहाज से है, progress के लिहाज से है, या सनातन धर्म के लिहाज से कल के परिवर्तन को केवल अयुध्या में नहीं पूरे भारत के साथ-साथ पूरे विश्व में देखा जाएगा राम मंदिर के निर्मान से केवल हिंदूओं का भला नहीं राम मंदिर में प्रभूशी राम के व्राजमान से समूचे भारत वासियों को गौरोप्राप्त होगा डवलोप्मेंट के हिसाब से जैसे अयुद्या चमक दमक गई अब भारत भी चमकेगा धमकेगा और भारत में नए रास्ते निश्चत रूप से खुलेंगे विदेशी परियाटक जब भारत में दर्शन करने आएंगे राम मंदिर के भब वर्दिब बिताके तो आर्थिक उन्हतीभी हो बेगी यहाँ पर आटो चलाने वालों को भी लाब होगा बस चलाने वालों को भी लाब होगा सरकार की चलने वाली रेली आत्रा की चिक्टों से सरकार को भी लाब होएगा और शाथ ही साथ आयुद्या की डवलपमेंट शे उत्तर प्रदेश का विकास होगा उत्तर प्रदेश के लोगों के विकास होने से समूचे भारत का विकास होना की रास्ता खुल जाएगी और यह development के साब से आर्थिक, लौकिक, सामाजिक, आध्यात्मिक सभी प्रकार से कल का दिन भारत के लिए महत्पून है केवल हिंदूओं के लिए नहीं सभी भारत में रहने वाले जो भी हो किसी भी मजब की अन्याई हो उनके भगमान कोई और हो सकते हैं पर सब सनातन की व्रक्ष के छाया तले जीने वाले जितने भी लोग हैं भारत में लेने वाले लोग हैं पतलब साथ पांच की लाठी एक जनों का बोज हमारे बंदेल खंड की कहावत है कि जब सब एक हो जाते हैं तो फिर नए उपाय होते हैं नई विवस्ताइं होती हैं और नया प्रिवर्टा होता है बागेश्वर बाभा से हमारे ये आ gravy सवाल है शो का राम वापस लोटाएं अब राम-राज क्या होगा सवाल खंडा ही होता है क्या राम-राज होगा अगर राम-रा-ज होगा तो राम-राज क्या होगा आप यही माहौल जो आप आज देख रहे हो यह रामराज से आपको कम लग रहा है क्या रामराज नजरा रहा है हमारे मद्ध प्रदेश में माननीय मुक्मंत्री जी द्वारा मास और मंदरा पर विक्रे लगा दिया कल अब यह क्या रामराज नजरा रहा तुमें यह रामराज्य है यही रामराज्य है धन्यबाद है उनको और जितने प्रदेशों में यह बंद करवाया गया इस देश में सबसे भयंकर जड़ है नसा नसा पर ना कोई बात करता है ना कोई चड़चा करना चाहेता लेकिन हमारे म प्रत्र Islands मेंद हुषी महोहन यादव ने कल के दिन میदम मंदियां पर विक्रए पर इस यही राम राज्य है और यही हम पूरे भारत में स्दा सदा चाहें यही रामाराजी यह हुः निसाद भी वह मालमी की भी हो संत हो महंत हो हम आज अभी जहां बैटे हैं स्री राम लाला सिवा सदन में परम पुझा नहीं तो सिर्भी बुशे जगत गुरु सिरागवाचा जी माना साम महात्मा यहां बैठे आनंदा रहा जोपणियां लगी हुई है जगह जगह मेला भंडारे लगे हुए यही राम राज्चे और एक अंतिम बात आपके सोका अंतिम पुश्चनवीता अंतिम उत्तरोर सुब पहली बार अध्यात्मिक जी इतना अध्यात्मिक महुत्सव को नेशनल मीडिया कैच कर रही है यह राम राज्चे मैं आपसे एक अनुरोद और करूंगा और यह अनुरोद यहां पर तमाम लोग जो मेरे साथ मौजूद हैं वो सब मुझ से बोल रहे हैं वो मेरा अनुरोद आपसे यह है कि जाने से पहले क्या आप कुछ गुन-गुना स आदमी नहीं हैं अनुराग वाले हैं पर हमो भहिया जी पुझ महराजी हम दोनों मिलकरके जो है गुन-गुनाएंगे बिल्कुल गुन-गुनाएंगे अरे हमको तो एक ही भाव महराजी के साथ में याद आ रहा है जो यहां पर गा करके हम सब को कहना भी चाहिए सीता राम जी की प्यारी रजधानी लागे मन मीछो मीछो सरजू जी को पानी लागे सीता आम जी की प्यारी रज धानी लागे मन मीचो मीचो सरजु जी को पानी लागे ओ धन को सल्या धन कैंकई धन सुमित्रा माता धन भूप दसरत के आंगन खेल चारो ब्राता राम रसे से रसीली रज धानी लागे रज धानी लागे मन मीचो मीचो सरजु जी को पानी लागे सीता राम जी से प्यारी रज धानी लागे मने प्यारो प्यारो अर्यु जी रो पानी लागे अयुद्या राम नला सरकारी की, बागेश्वर धाम की, हन्वान गडी की, कूबेश्वर महादेव की, हर हर महादे।